दिपिका कटकर और शोयब इब्राहिम टीवी इंडिस्ट्री के बेस्ट कपिल्स में से एक हैं। देखिए इस पहली तस्वीर को। इस पिक्चर में शोयब और दीपिका दिलवाले तुलहनिया ले जाएंगे कि राज और सिम्रन की तरह फोस देते नजर आ रहे हैं। इस दूसरी तस्वीर को देखकर आपकी भी यादे ताज़ा हो गए होगी। वो पल याद आ गया होगा जब कुछ इस तरह शोयब ने दीपिका से अपने प्यार का इजहार किया था। दोनों की ये फोटो नचबल ये की है। उस पल की है जब शोयब ने पूरी दुनिया के सामने दीपिका से अपने प्यार का इजहार किया था। और दिपिका को शादी के लिए प्रिपोस किया था। उससमें दिपिका शोयब की इस बेंतिहां प्यार को देखकर काफी एमोशनल हो गई थी और वशो के सेट पर ही रोपड़ी थी। अब इन तस्वीरों को देखकर कहना गलत नहीं होगा कि शोयब और दिपिका जब एक दूसरे के साथ होते हैं तो उनको दुनिया दारी की कोई भी फिकर नहीं होती है। मस्ती करते रहते हैं यह तस्वीर भी इस बात का सबूत है जिसमें शोयब दिपिका की चोटी को खीषते हुए नजर आ रहे हैं जिन्देगी का कोई भी पड़ाव क्यों नहों दिपिका हमेशा सोयब का साथ देती नजर आती है वोई शोयब भी दिपिका का साथ कभी नहीं छोड़ते बिग बोस बारा के घर में भी इनकी एक छोटी से जलब देखने को मिली थी इन दोनों के बीच का प्यार देखकर उस दोने हर कोई हैरान नजर आया तो वहीं इस पिक्चर में भी दिपिका पती का हाथ थामे मुस्कुराती नजर आ रही है और इस तस्वीर को देखकर साफ लग रहा है चाहे कुछ भी क्यों नहों जिंदगी के हर मोड पे दोनों एक दूसरी का हाथ यूँ ही थामे नजर आएंगे तो वहीं इस तस्वीर में शोटी बड़े ही प्यार के साथ दिपिका की आँखों में देखते नजर आ रहे है शोटी का को देखकर साफ पतर चल रहा है कि केवल दिपिका ही वह इंसान है जो शोटी वाले दिन ये दूनों कभी बाइक पर एक साथ घूमते दिखाई देते हैं कभी शॉपिंग करते तो कभी बारिश में चाय का लुप उठाते नजर आते हैं दोनों की शादी को लगभग डेर साल से जादा का समय हो चुका है लेकिन इनकी केमिस्ट्री को देखकर लगता है जैसे मानों इन्हें अभी ही एक दूसरे से इश्ग हुआ है और इनकी इंस्ट्राग्राम पर शेयर की गई ये पिक्चर भी इसी बात का सबूत है शोयब ने एक तरफ जहां दिपिका को बड़े प्यार से अपनी बाहों में भर रखा है तो ये दूसरी तरफ दिपिका उन्हें जैसे प्यार से देख रही है तो यकीन है बहुत कुछ बया कर रही है फिल वाकई में रब की इस बनाई जूरी को किसी की नजर ना लगे फिलहाल तो आपको आपके शोयब का यानि शोयब और दिपिका की इन प्यार बड़े लम्हों को देख कर कैसा लगा शेयर कीजिए अपने उपील में इन कमेंट बॉक्स